तो इस वीडियो में जो हम हीरो आईएसएल का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा FC Goa versus Jamshedpur FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा गोवा, रात में 7:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो एफसी गोवा साइड है ना, ये आप कह सकते हैं कि इस season one of the favourites है आईएसएल टाइटल जीतने के लिए, और जमशेदपुर एफसी आप इनको आईएसएल की एक मिड टेबल की साइड कह सकते हैं, बट इस सीजन इनकी भी स्क्वाड क्वालिटी में काफ़ी सुधार हुआ है, इन्होंने भी अच्छी अच्छी साइनिंग्स की है। बात करें लास्ट सीजन की, गोवा प्लेऑफ तक पहुंची थी बट नंबर फोर्थ उन्होंने फिनिश किया था, प्लेऑफ से आगे नहीं बढ़ पाई थी, फाइनल तक नहीं पहुंच पाई थी, और जमशेदपुर ने एक mid table number six finish की थी। और अगर आप गोवा का गेम प्ले देखेंगे ना दोस्तों, आपको ऐसा लगेगा कोई यूरोपियन क्लब खेल रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पोजीशन डोमिनेट करती है, बहुत अच्छी पासिंग पासेस करते हैं इनके प्लेयर्स, तो बहुत अच्छा फुटबॉल गोवा खेलती है। फिलहाल अभी तक इन दोनों क्लब्स ने एक एक मैच खेल लिया है ऑलरेडी, और ये जमशेदपुर ने वन वन ड्रॉ खेला है एससी ईस्ट बंगाल से, पीटर हार्टली ने स्कोर किया था। और गोवा अपने arch rival Mumbai city FC से थ्री नील से हार गया, और पहले मैच में एक शॉक डिफीट गोवा ने यहाँ पे रजिस्टर की। ऑल्दो मुंबई सिटी एफसी गोवा के लेवल का ही क्लब है और एक्सपेक्टेड था कहीं ना कहीं कि मुंबई उनको हरा सकता है, बट इतना बड़े मार्जिन से हराएगा ये किसी ने नहीं सोचा था, और श्योरली इस मैच में गोवा यहाँ पे बाउंस बैक करना चाहेगी। फिलहाल कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है, गोवा यहाँ पे मुंबई सॉरी जमशेदपुर को हरा सकती है, जमशेदपुर गोवा को हरा सकती है, बट किसी एक टीम को स्लाइटली बैक करना होगा, मैं गोवा को करूंगा बिकॉज उनकी स्क्वाड वेल सेटल्ड है, इनकी स्क्वाड क्वालिटी भी अच्छी है अगर मैं जमशेदपुर से कंपैरिजन करूं, बट स्टिल मैं फिर से कह रहा हूं जमशेदपुर इनको पूरी तरह से हराने में केपेबल है, लेकिन स्लाइट एडवांटेज मैं स्मॉल लीग में दूंगा एफसी गोवा को। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, कुछ कॉम्बिनेशन जमशेदपुर फेवर के डालना, कुछ कॉम्बिनेशन गोवा फेवर के डालना, और एक गोललेस ड्रॉ और वन वन टू टू draw वाले कॉम्बिनेशन भी आप जरूर ले जाइएगा, बट स्मॉल लीग में मैं स्लाइट एडवांटेज एफसी गोवा को ही करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ। फिलहाल हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी वन हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके मेरे Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। अब हम प्रोबेबल लाइनअप की बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे एफसी गोवा की, तो मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट यहाँ पे एफसी गोवा होने वाली है, तो इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में, यानी कि छः या सात प्लेयर में एफसी गोवा के पिक करूंगा और जमशेदपुर के पिक करूंगा चार या ज़्यादा से ज़्यादा पांच प्लेयर्स। तो गोवा के लिए ब्रेंडन फर्नांडिस जो इनके मेन इंडियन प्लेयर हैं, रिडीम टिलांग और नेमिल इंजर्ड हैं, ये बाहर हैं, इस मैच में नहीं खेलेंगे। धीरज इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे सेरिटन फर्नांडिस, आइवन गोंजालिस, पापुइया और सावियर गामा। अब आपने लास्ट मैच में देखा होगा ना, Xavier Gama as a winger खेले थे और यहाँ पे इनके प्लेस में कोई दूसरा प्लेयर खेला था, बट इस मैच में एक्सपेक्टेड है कि Xavier Gama as a left back start करने वाले हैं और अगर ये लेफ्ट बैक स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट देंगे। फिर ये टैकल्स इंटरसेप्शन भी अच्छे करते हैं, बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करते हैं। तो अभी के लिए अगर left back Xavier Gama start करते हैं तो ये मेरी टॉप चॉइस रहेंगे इनके डिफेंस से, अलॉन्ग साइड आइवन गोंजालिस जो इनके डिफेंस में लीडर है, हेडिंग एबिलिटी अच्छी है, बहुत ज़्यादा आपको पासेस पॉइंट बना के देंगे, लॉन्ग बॉल्स अच्छी देते हैं जिससे चांस क्रिएट नंबर भी बढ़ते हैं और इंटरसेप्शन वगैरह भी अच्छे करते हैं। तो इन दोनों डिफेंडर को मैं श्योरली पिक करूंगा। अब अगर किसी एक टीम को मुझे क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा ना, मैं एफसी गोवा को करूंगा, because ऑल्दो जमशेदपुर भी बहुत अच्छे हैं, उनके अटैकर्स अच्छे हैं, लेकिन squad quality defence defenders FC Goa के पास मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा अच्छे हैं एज कंपेयर टू जमशेदपुर। तो अभी के लिए किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए स्लाइड बैक करना होगा, मैं एफसी गोवा को करूंगा। दूसरा, अगर क्लीन शीट नहीं भी आती, इनके डिफेंडर बहुत पासेस वगैरह के पॉइंट दे सकते हैं, बिकॉज गोवा बहुत ज़्यादा हैवी पोजीशन डोमिनेट करने वाली साइड है। तो फिलहाल आइवन गोंजालिस और सावियर गामा ये दो मेरी टॉप टू पिक्स रहेंगे। आप अगर आपको लग रहा है श्योर क्लीन शीट आएगी, आप ये चारों पिक कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा क्लीन शीट नहीं आएगी फिर भी आप मिनिमम तीन डिफेंडर तो गोवा के पिक कीजिए, दो तो आप कंफर्म पिक करिए करिए, आप तीन भी पिक कर सकते हैं। फिलहाल मैं तीन डिफेंडर पिक करूंगा, गामा गोंजालिस मेरी टॉप टू चॉइस है, थर्ड चॉइस मेरी रहेंगे सेरिटन फर्नांडिस। यहाँ पे इनके प्लेस में एक डिकुनिया नाम का प्लेयर है, वो भी खेल सकता है, बट एक्सपेक्टेड है कि इस मैच में सेरिटन को मौका मिलेगा स्टार्ट से ही। सेरिटन मेरी नंबर थ्री चॉइस रहेंगे, डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क करने में केपेबल है। किसी एक को ड्रॉप करना है, आप पपुया को ड्रॉप कर सकते हैं। पपुया का नाम लालंग माविया ऐसी करके कुछ नाम है, बड़ा सा नाम है, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। पपुया इनका निक नेम है। इन इन्होंने पहले मैच में इतना इनको कॉन्फिडेंस नहीं दिखाया था, स्टिल धीरे धीरे फ्यूचर के लिए अच्छे हो सकते हैं। अभी के लिए मैं इनको इग्नोर करूंगा। तो फिलहाल ये मैं तीन डिफेंडर पिक करूंगा एफसी गोवा से, आइवन गोंजालिस, सावियर गामा और सेरिटन फर्नांडिस। अब मिडफील्ड में ग्लेन मार्टिन्स खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड में, एक इंडियन प्लेयर और ये one of the best Indian player है एफसी गोवा लाइनअप का। और अगर आप गेम प्ले देखेंगे ग्लेन मार्टिन्स का तो ये आपको पूरी फील्ड में रोम होते हुए बंदा दिखाई देगा। ये डिफेंसिव वर्क भी करता है, कभी कभी चांस क्रिएट भी करता है और प्रेसिंग करने भी जाता है। तो ग्लेन मार्टिन्स मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा, ये आपको टैकल्स इंटरसेप्शन के साथ साथ चांस क्रिएट पासिंग के अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। तो ग्लेन मार्टिन्स श्योरली रिकमेंड करूंगा। इनके साथ ईडू बेडिया भी मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। एफसी गोवा के कैप्टन है, लीडर है मिडफील्ड में। और ईडू बेडिया को आप कंपेयर कर सकते हैं, जैसे हम टॉटनम में होइबर्ग या जॉर्जिनियो चेल्सी में, इनको हम हंड्रेड परसेंट पिक करते हैं, एक फैंटेसी एसेट होते हैं। वैसे ही ईडू बेडिया यहाँ पे एक फैंटेसी एसेट है जो विदाउट गोल असिस्ट आपको अच्छे खासे पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन और चांस क्रिएट हर चीज़ के पॉइंट दे सकते हैं। तो Edu Bedia alongside Glenn Martins, इन दोनों प्लेयर्स को मैं मिडफील्ड में हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। थर्ड प्लेयर रहेंगे नोगुएरा, जो इनके फॉरेन अटैकिंग मिडफील्डर है, स्पेनिश प्लेयर हैं। पिछले सीजन इनके सबसे ज़्यादा असिस्ट थे, एक गोल और सात असिस्ट था। पहला मैच इनका अच्छा गया, इन्होंने दो तीन चांस वगैरह क्रिएट किए, कॉर्नर किक वगैरह भी लेंगे। तो नोगुएरा अभी के लिए मेरी थर्ड चॉइस रहेंगे, इनको भी मैं श्योरली पिक करूंगा alongside Edu Bedia and Glenn Martins.
अब जेसुराज और प्रिंस्टल रेबेलो को आप इग्नोर कर सकते हैं, इंडियन प्लेयर हैं, दोनों अच्छे हैं, बट अभी के लिए बहुत सारे ऑप्शन है हमारे पास, इतने सारे प्लेयर ऑब्वियसली हम पिक नहीं कर सकते, तो इन दोनों को ग्रैंड लीग में ट्राई करना। अब जो फॉरवर्ड में खेलेगा वो मस्ट पिक रहेगा, तो ऑर्टिज खेलेंगे जो लास्ट सीजन के इनके टेलिस्मैन थे, आप कह लीजिए इस सीजन पिछले मैच में इंजर्ड थे, इस वजह से ऑर्टिज को स्टार्ट नहीं मिला था। या खेलेंगे इनके new foreign centre forward Aram Cabrera जो लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, बट ये स्पेनिश ला लीगा के सेकंड डिवीजन में काफ़ी गोल्स मार के आ रहे हैं और जगह भी खेले हैं, और ये इगोर एंगुलो के रिप्लेसमेंट के तौर पर है, क्वालिटी स्ट्राइकर है और पिछला मैच फ्लॉप रहा हो जाता है, बट इस मैच में इनको क्वालिटी सर्विस मिलेगी, श्योरली ये फिनिश कर सकते हैं। तो कबरेरा ओटीज में जो स्टार्ट करेगा उसको मैं श्योरली भी करूंगा। अगर ओटीज खेलते हैं तो हंड्रेड परसेंट मैं इनको कैप्टनसी दूंगा। लास्ट सीजन छः गोल और दो असिस्ट थे और एक तरीके से अटैकिंग वाइज इस टीम का बेस्ट प्लेयर थे। अगर कबरेरा खेलते हैं एज अ प्लेयर तो श्योरली भी करूंगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अभी मैं डिसाइडेड नहीं कर पा रहा हूँ, वो मैं टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा। और अगर ऑर्टिज खेलते हैं हाई चांसेस है इस टीम के पेनल्टी टेकर भी यही होने वाले हैं, because last season Angulo के बाद पेनल्टी ऑर्टिज ही लेते थे। तो ये एफसी गोवा की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। हाँ, अगर आप इनके चारों सेंटर बैक चारों डिफेंडर पिक करते हैं तो आपको तीन ही अटैकर पिक करने का मौका मिलेगा। उस केस में मेरी चॉइस रहेंगे ईडू बेडिया, नोगवेरा और ओर्टिज या कबरेरा में जो खेलेगा। फिर मैं ग्लेन मार्टिन्स को यहाँ पे ड्रॉप करूंगा। ये कॉल आपका है, आप ग्लेन मार्टिन्स को पिक करके या तो फॉरवर्ड ड्रॉप कर सकते हैं या may be someone like Edu Bedia को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। फिलहाल ये इनके लास्ट सीजन के स्टेट है हीरो एसएल के, बिकॉज इस सीजन अभी तक इनका गोल असिस्ट नहीं आया तो इस सीजन के स्टेट ही नहीं है। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी वन हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए और Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं जमशेदपुर एफसी की। रहनेश टीपी इनके गोलकीपर होने वाले हैं, अच्छे सेविंग पॉइंट्स आपको दे सकते हैं, श्योरली आप पिक कर सकते हैं। चार इनके डिफेंडर है, लालदियाना रेंटलाई, साबिया, पीटर हार्डली और रिकी लालम वाविया। अभी के लिए इनके डिफेंस में ऑल्दो आप देखेंगे चारों ही अच्छे हैं डिफेंसिव वाइज, बट अभी मैं मैक्सिमम डिफेंडर गोवा के पिक कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो ही इनके डिफेंडर पिक करूंगा, बिकॉज मैं गोवा के मिनिमम दो तो पिक कर ही रहा हूँ, हो सकता है मैं वहाँ से तीन पिक करूँ, तो इस वजह से एक या दो ही इनके डिफेंडर पिक करूंगा। फिलहाल जो इनके दोनों फॉरेन सेंटर बैक है एली साबिया और जो पीटर हार्डली इनके कैप्टन है, ये दोनों रहेंगे मेरी टॉप टू चॉइस, बिकॉज ये दोनों रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं, हेडर्स में अच्छे हैं। इवन हार्डली ने तो लास्ट मैच में हेडर में गोल भी मारा था, एकमात्र गोल जो जमशेदपुर का आया था, और आपको याद होगा तो हमने हार्डली को उस मैच में वाइस कैप्टन किया था और हार्टली ने उस मैच में ही हेडेड गोल मारा था। साबिया पहले चेन्नई एफसी में खेलते थे, ये भी हेडर्स में अच्छे हैं और दोनों डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। तो अभी के लिए ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस हैं। थर्ड चॉइस रहेंगे रेंथलाई जो डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, लास्ट चॉइस रहेंगे लालम माविया। अगर एक पिक करना है मैं हार्टली के साथ जाऊंगा, बिकॉज एक तो फुल नाइन्टी मिनट खेलते हैं, दूसरा, ये इंग्लिश प्रीमियर लीग का जो सेकंड डिवीजन है वहाँ स्कॉटिश लीग वगैरह में खेल के आए, एक्सपीरियंस काफ़ी और हेडर्स में अच्छे हैं। बाकी साबिया भी ऑल्दो इक्वली इंपॉर्टेंट है, बस मैं फर्स्ट चॉइस मेरी हार्टली, सेकंड चॉइस रहेंगे एली साबिया। अगर आप जमशेदपुर को बैक करना है तो आप इनके चारों डिफेंडर पिक कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है एक वन नील जमशेदपुर विक्ट्री होगी तो फोर फोर मेंबर में ये रिस्क लिया जा सकता है, तो आप वहाँ पे चारों इनके डिफेंडर पिक कर सकते हैं। डिफेंसिव मिडफील्ड में प्रणय हल्दर खेलेंगे, ठीक ठाक प्लेयर है, इंडियन प्लेयर है, टैकल्स वगैरह कर सकते हैं, बट इनसे अच्छे ऑप्शन मिलने इग्नोर करूंगा। एलेक्स लीमा, एलेक्स लीमा दोस्तों इस टीम का आप कह लीजिए one of the best player है मिडफील्ड सेक्शन में। ये ऑल्दो इतना गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते, बट ये भी एक तरीके से देखा जाए एक फैंटेसी एसिटी आप कहेंगे, हर मैच में अच्छा वर्क करते हैं, टैकल इंटरसेप्शन करते हैं, पासेस बहुत ज़्यादा करते हैं, थोड़े बहुत चांस वगैरह क्रिएट करते हैं। तो मिडफील्ड से मेरे इनके नंबर वन चॉइस रहेंगे एलेक्स लीमा, इनको मैं श्योरली पिक करूंगा, एक ब्राजीलियन प्लेयर है। अब इन दोनों के साथ इनके मिडफील्ड में थर्ड ऑप्शन रहेंगे जितेंद्र सिंह, इन्होंने भी कुछ नहीं किया अभी तक, इनको भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना। फॉरवर्ड में वास्किस मेरी टॉप चॉइस रहेंगे, इनके मेन स्ट्राइकर यही है, लास्ट सीजन के टॉप स्कोरर, पहले चेन्नई एफसी में थे तो बहुत ज़्यादा गोल्स वहाँ भी मारे थे, क्लिनिकल फिनिशर है, बट दिक्कत यह है ना अगर 60, 65, 70 मिनट तक ये फ्लॉप रहे तो ये सब्सिट्यूट रहेंगे। इनके प्लेस में जॉर्डन मरे या ग्रेग स्टीवर्ट फिट होते हैं तो वो अंदर आ सकते हैं। फिलहाल के लिए वास्केज मस्ट पिक रहेंगे, बिकॉज अगर जमशेदपुर स्कोर करेगी हाई चांसेस है वो 10 में से 9 बार वास्केज के ही आएगा अगर ये 11 खेलती है, तो वास्केज मस्ट पिक रहेंगे। और दूसरा ऑन पेनल्टीज है, अगर आप वन वन टू टू टाइप की स्कोर लाइन एक्सपेक्ट कर रहे हैं, एक जमशेदपुर विक्ट्री एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। बोरिस सिंह पिछले मैच में मौका मिला था बट 45 मिनट में सब्सिट्यूट हो गए थे, दिखाया था परफॉर्मेंस अच्छा कर सकते हैं, लेकिन फ्यूचर के लिए अच्छे होंगे, अभी के लिए इग्नोर करते हैं क्योंकि 45 मिनट बाद इनके प्लेस में कोमल ठटाल आ गए थे और इस मैच में भी ऐसी ही हो सकता है। लैंड डोंगल को आप श्योरली पिक कर सकते हैं, अच्छा प्लेयर है, इंडियन प्लेयर है, पेस है, स्किल्स अच्छी है, फिनिश कर सकते हैं, तो मे बी लैंड डोंगल आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है, बट अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हो सकते हैं श्योरली लैंड डोंगल आपके लिए एक ऑप्शन। तो फिलहाल ये जमशेदपुर एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी। अब अगर बोरिस सिंह या डोंगल के प्लेस में ईशान पंडिता खेलते हैं तो वो एक पंट पिक हो सकते हैं, फॉर्मर FC Goa प्लेयर है, आप जानते होंगे सब्सिट्यूट से आगे कितने गोल्स मारते थे एफसी गोवा के लिए, तो अपने फॉर्मर क्लब के अगेंस्ट इवन हाँ मैं ये बताना भूल गया, लैंड डोंगल भी फॉर्मर FC Goa प्लेयर हैं, तो अपने फॉर्मर क्लब के अगेंस्ट ईशान पंडिता हो गए, लैंड डोंगल हो गए, ये लोग अच्छा कर सकते हैं। और अगर एक प्लेयर और है जॉर्डन मरे, वो खेलते हैं तो वो भी एक अच्छा खासा पिक आपके लिए हो सकता है। और अगर ग्रेग स्टीवर्ट खेलते हैं वो भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो सकते हैं। तो फिर ये लोग खेलते हैं तो देखते हैं, Telegram में मैं अपडेट कर दूंगा। फिलहाल अगर ये इलेवन रही तो मैंने सभी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी। और ये अभी तक के इनके पहले मैच के स्टैट है। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक स्लाइटली एफसी गोवा को बैक करके टू वन एफसी गोवा या एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो यहाँ पे टू वन जमशेदपुर पूरी तरह से हो सकता है। फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने रहनेश लिया है जमशेदपुर के और पीटर हार्टली इनके कैप्टन पिक किए। गामा लिया मैंने सेरिटन फर्नांडिस और आइवन गोंजालिस पिक किए। यहाँ और मेरे कैप्टन है, अगर इनके प्लेस में एराम कबरेरा खेलते हैं उनको पिक करूंगा। ईडू बेडिया, ग्लेन मार्टिन्स और नगुएरा तीनों को मैंने पिक किया। यहाँ मैंने लीमा पिक किया और वास्केस पिक किए अब मेरे पास डोंगल और जो दूसरा प्लेयर है एली साबिया, इनको पिक करने के लिए अभी मेरे पास स्पॉट नहीं बचा। फिलहाल अगर ऑर्टिस खेलते हैं मेरे कैप्टन होंगे, अगर कबरेरा खेलते हैं देखते हैं। फिलहाल अगर ये इलेवन होती है तो ऑर्टिस मेरे कैप्टन होंगे। अगर आप वन वन एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप वाल्स्किस वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है गोवा विक्ट्री होगी, आप नगुएरा या ईडू बेडिया में किसी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।